Yes, one thing I really want to ask you, अगर आप एक करोड़ तीस लाख रुपए खर्चते हैं और आपके साथ ऐसे इश्यूज आते तो आप क्या करते? Good morning everyone and welcome back to my channel. आज का व्लॉग भी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज मेरी है टाटा मोटर्स के साथ मीटिंग। बट ये जो मीटिंग है ना, ये इनकी ट्रक सॉरी बस डिवीज़न के साथ है। तो वो कुछ नया लॉन्च कर रहे हैं product and they want us to be part of it. और इसके अलावा भी मेरी दो तीन और मीटिंग शेड्यूल्ड है। लेट्स सी कैसा जाता है आज का दिन। आपको बाकी आगे वाले व्लॉग में कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग तो मिलेगा ही। ये लास्ट टू मंथ्स में ना बहुत सारी फ्रेंचाइजी फाइनलाइज हुई और मोर ओवर उसके साथ साथ ना अपना रेड कारपेट स्टोर भी ओपन हो रहा है। तो ये दोनों महीने ना फुली पैक्ड जाएंगे, मतलब फुली पैक्ड, मतलब इट इज़ लाइक कि सांस लेने का भी टाइम नहीं मिलेगा। और उसके आने वाले और दो महीने पैक्ड जाएंगे बिकॉज अपना सिंगापुर में भी जो वेंचर हमने किया था ना वो स्टार्ट होने वाला है। फिर अभी ये इंडियन ऑयल ऑन बोर्ड आ गया, तो बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी चल रही हैं। अभी मुझे ऐसे लग रहा है दो चार हाथ और लगवाने पड़ेंगे काम करने के लिए क्योंकि टाइम तो मिलेगा नहीं। And we are about to reach office. आज कोई भी जाम नहीं मिला, बिल्कुल क्लीन ट्रैफिक था, बिल्कुल स्मूथ ट्रैफिक था। बाकी आज ऑफिस चल के आपको कुछ नया दिखाते हैं। वैसे हमने वर्किंग तो करी है जिमनी के ना नए बम्पर डिज़ाइंस करने में, तो उसमें ना फेंडर फ्लेयर्स भी देने हैं हमारे को। तो आज जो है ना हम फेंडर फ्लेयर्स पे काम करेंगे और बम्पर्स तो ऑलरेडी डिज़ाइन कर लिए हैं। अब उसकी बेसिकली जो हमने मशीनिंग और वो सारी चीज़ें करनी है ना, तो अभी उसका प्रोसेस स्टार्ट होगा। और भाई ये जो सीज़न चल रहा है ना, ये डेंगू और मलेरिया का चल रहा है। So make sure you are covered in case if you are travelling outside. और अपने आसपास की भी ना सफाई रखो। और मैं अपने अराउंड बहुत सारे केसेस ना देख चुका हूँ। I don't know if you prefer to have homeopathic medicine, I don't know if you prefer to have homeopathic medicine. एक मेडिसिन आती है जिससे आप ना kind of a precaution as a use कर सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा उसकी डिटेल इन केस कोई लेना चाहता है तो।
Even by month end or whenever you will have time.
Right.
So we Can uh, yeah. So.
तो भाई अभी जिम करके फिर जाना है गुड़गांव। गुड़गांव जाके आज चेक करेंगे क्या क्या काम हो गया, क्या क्या काम पेंडिंग रह गया, ताकि आपको जल्दी से जल्दी बुला के ओपनिंग कर दी जाए, ग्रैंड ओपनिंग। I hope ये ग्रैंड ओपनिंग बहुत सारी नई चीज़ें लेके आए। जिमिंग कंटिन्यूड है, एक भी दिन स्किप नहीं करी। कहाँ गए भाई यहाँ पे आज? बाहर मौसम अच्छा हो रहा है ना, देखते हैं। आज है भाई चेस्ट डे, बढ़िया वाली चेस्ट मारेंगे आज, बढ़िया पंप करेंगे। कल का दिन ना बहुत ही बिज़ी गया। बिज़ी इसलिए था क्योंकि पूरे दिन ऑफिस के काम नहीं ख़त्म हुए, देन इवनिंग में गुड़गांव गया। देन गुड़गांव में ना डिस्कशंस इतनी हुई कि ज़्यादा ना मैंने रिकॉर्ड ही नहीं किया। तो मैंने सोचा आपको ना ऑडी ई ट्रॉन का किस्सा सुना दिया जाए। मैंने गाड़ी ली थी दो हज़ार, क्या डेट चल रही है अभी, दो हज़ार बाईस मार्च। और मैंने जो ये गाड़ी ली थी ना, ये ली थी ऑडी गुरुग्राम से। हम्म, तो Audi Gurugram is managed by this Pasi group, और इनके और भी शोरूम हैं, तो they belong to Chandigarh actually. तो, आ, तो मैंने जो मॉडल लिया था that was Audi e tron Sportback. तो उस टाइम ना मैंने अपनी सारी गाड़ियाँ ना आ, मतलब बेचनी शुरू कर दी थी because they were about to reach their life time. क्योंकि दिल्ली एनसीआर में आपको पता ही है कि अगर आपके पास डीजल कार है तो आप दस साल से ऊपर नहीं रख सकते, देन अगर आपके पास पेट्रोल कार है तो आप पंद्रह साल से ऊपर नहीं रख सकते। तो electric was very very new to the market, तो उस टाइम लिमिटेड ऑप्शंस थे। And then there were crisis of chips, और गाड़ियाँ ना उस टाइम ऐसा था कि एक एक साल दो दो साल की बुकिंग पे थी, और आज भी मतलब सिचुएशन कुछ इसी तरीके की है।
तो आ, मुझे आ, उस टाइम लगा कि यार you know let's go for an electric car और मेरे पास उस टाइम इलेक्ट्रिक कार भी नहीं तो I wanted to go with the reliable brand तो मेरे पास ऑलरेडी मेरे पास ऑलरेडी ऑडी ए सिक्स थी देन क्यू थ्री थी उस टाइम और मैंने ऑडी की और कौन सी कार रखी है? तो <clears throat> ऑडी की मेरे पास सिर्फ ए सिक्स थी और क्यू थ्री तो इन दोनों गाड़ियों के बाद मतलब जो मेरे पास एक्सपीरियंस था तो मुझे लगा यार कि you know Audi की ई ट्रॉन ली जाए। तो मैं आ, पहले से गाड़ी के बारे में समझा कि because it's an electric car it's not an ICE engine internal combustion engine नहीं है। ले आ ले फिर मैंने देखा कि इसमें ना ई ट्रॉन में देर आर थ्री ऑप्शंस तो तीन ऑप्शंस थे एक तो थी regular Audi e tron then एक e tron Quattro fifty five and then e tron Sportback तो Sportback was the best you can say or the top spec model available with them but it wasn't available physically for test drive or even for uh, display. वो गाड़ी डिस्प्ले में भी नहीं थी और ना ही टेस्ट ड्राइव के लिए भी अवेलेबल थी। तो आ, मैंने ऑडी दिल्ली वेस्ट से ना फिर कोऑर्डिनेट किया और मैंने वो गाड़ी मंगा ली because Audi because Audi Delhi Gurugram के पास वो गाड़ी अवेलेबल नहीं थी। तो even for test drive as well. तो ऑडी दिल्ली वेस्ट वालों के पास ऑडी ई ट्रॉन क्वात्रो अवेलेबल थी तो वो गाड़ी टेस्ट ड्राइव के लिए आई। तो मैंने गाड़ी चलाई और उसके बारे में समझा एंड फिर मैंने उनसे एक सवाल किया कि भाई अगर मैं इससे ऊपर वाला मॉडल लेता हूँ तो उसमें क्या क्या एडिशनल फीचर्स आएंगे या क्या क्या उसके अंदर you know additional है you know quattro से। उन्होंने एक्सप्लेन किया भाई जो जो फीचर इस गाड़ी में है वो तो होंगे होंगे। जो स्पोर्ट बैक है एक तो वो पीछे से कूपे लाइक शेप हो जाएगी एंड then उसके अंदर ना फास्ट चार्जिंग आ रही थी compare to what they have currently. तो उसके अंदर ट्वेंटी टू किलो वाट की फास्ट चार्जिंग आ रही थी and it was all wheel drive और आई थिंक अराउंड चार सौ छः हॉर्स पावर की थी ऐसे कुछ था। अब आई डोंट रिमेंबर ऑल्सो कि क्या उसके स्पेक्स थे।
तो then there were limitation of this thing as well कि आपको गाड़ी के अवेलेबिलिटी का भी लिमिटेशन थी वहाँ पे उस टाइम। लिमिटेशन इस तरीके से की थी कि एक तो गाड़ियाँ लिमिटेड आ रही थी and then you have to take the vehicle which is already in transit, तो you can not change the specs और whatever loading it is coming along, you have to buy those loadings as well. तो मैंने फिर ऑडी दिल्ली गुरुग्राम से गाड़ी बुक कर दी और पाँच लाख रुपए का उस टाइम उनको इनिशियल चेक दे दिया था मैंने। एंड uh, उसके बाद uh, इन्होंने मेरे से डिस्कशन करी थी कि गाड़ी आपको कब तक चाहिए। तो कलर वलर की डिस्कशन हुई, so I wanted to have a grey colour because उसमें ग्रे कलर ही अच्छा लग रहा था, बाकी और भी कोई भी कलर अच्छा नहीं लग रहा था। तो मार्च में इन्होंने मेरे को गाड़ी डिलीवर करने की डेट, इन्होंने पहले मेरे को मार्च दी कि मार्च ट्वेंटी सेकेंड को डिलीवर कर देंगे। I was like okay, मेरे को इकतीस मार्च से आप पहले पहले दे दो। और जो भी फिर बाकी की फॉर्मेलिटीज़ थी मैंने पूरी कर दी, लोन की, पेपर वर्क की, और जो भी मेरे को अपनी जेब से initial as an down payment देनी थी वो मैंने दे दी। और गाड़ी इन्होंने पहले मेरे को बोला कि हम बाईस तारीख को दे रहे हैं, then इनकी डेट शिफ्ट हुई पच्चीस तारीख को, then इनकी डेट शिफ्ट हुई ट्वेंटी एट्थ को। फिर इन इन्होंने मेरे को बोला जी थर्टी एट्थ को गाड़ी आ गई है और पी डी आई पे लगी हुई है। तो मैंने कहा ठीक है चलो थर्टी फर्स्ट को फिर गाड़ी ले लेंगे। तो I was dealing with this sales guy called Roshan, तब वहाँ पे रोशन काम करता था। तो थर्टी फर्स्ट को ना अराउंड चार बजे के करीब, because office के काम थे रेगुलर, तो मैं ऑफिस से फिर निकला था अराउंड तीन बजे, और चार तीन बजे निकला था I think, या दो बजे निकला था, I don't remember the exact time, but मैं गया लंच आवर्स के बाद ही था। तो मैं वहाँ पे गया तो इन्होंने गाड़ी ना you know the way सारी गाड़ियाँ, नई वाली गाड़ियाँ जैसे खड़ी करते हैं तो वैसे ही कहीं खड़ी करी हुई थी। मैं वहाँ पे गया तो फिर वहाँ पे जो इनके जीएम थे मैं उनसे मिला, काफ़ी देर हमारी डिस्कशन हुई related to you know different things because we are into similar industry, तो हमने uh, उसी से रिलेटेड डिस्कशन करी। Then almost एक घंटे की डिस्कशन चली, बातें बातें हुई, उसके बाद इन्होंने गाड़ी डिलीवरी बे में खड़ी कर दी और it was like wrapped in the cover जो होता है ये सबको अनवील करने वाला।
फिर गाड़ी मैंने अनवील करी और जैसे मैं गाड़ी में बैठा तो मैंने कहा यार you know we getting late and we have to leave. तो I started searching for the wireless charger कि क्योंकि जो मैंने गाड़ी टेस्ट ड्राइव में चलाई थी उसमें वायरलेस चार्जर भी था, wireless on wireless Android Auto Apple CarPlay भी था और गाड़ी में बहुत सारे फीचर्स थे जो कि इस कार में मिसिंग थे और इस गाड़ी के अंदर जबकि दस लाख रुपए की एडिशनल लोडिंग भी आई हुई थी। आ जाओ विक्की बाबू। आपने जिस गाड़ी के लिए ऑलमोस्ट तीन महीने वेट किया हो और फिर वो गाड़ी आपके पास डिलीवरी वे में खड़ी हो, आप उसको लेके निकलने वाले हो और अचानक से पता चलता है कि आपकी गाड़ी में ना बहुत सारे फीचर्स ऐसे हैं जो मिस हो गए। Then I was like यार चलो अब गाड़ी आ गई है तो आ, एक ही एक्सक्यूज़ दिया गया यार चिप की शॉर्टेज की वजह से ना गाड़ी में बहुत सारे फीचर्स आए नहीं है, बट हमने कुछ एडिशनली ऐड कर दिए। तो कह रहे देखो electronic tail gate, soft close door, ये दोनों फीचर हमने ऐड कर दिए और जो फीचर्स गायब हो गए थे electronically adjustable steering, Android Auto, Apple CarPlay wireless और गाड़ी के अंदर वायरलेस चार्जर मिसिंग था, हेड्स अप डिस्प्ले मिसिंग थी, तो ये सारी चीज़ें मिसिंग थी जो कि बाद में पता चला। That came as a surprise because जिस टाइम मैं टेस्ट ड्राइव ले रहा था it was available in the lower version. जिस गाड़ी का मैंने टेस्ट ड्राइव करा था उसके लोअर वर्जन में अवेलेबल थी और जो मैं टॉप स्पेक वर्जन ले रहा था उसके अंदर नहीं थी। चलो देन uh, मैंने इनका कैटलॉग दोबारा से पढ़ा तो बहुत सारी चीज़ें तो स्टैंडर्ड थी जो कि हर गाड़ी में आएगी, वो भी मिसिंग थी इसमें। अब गाड़ी में लेके ना आ जाता हूँ, इनका चार्जर पहले इंस्टॉल होना चाहिए था, so they were delayed on the charger as well. तो मेरे ऑफिस प्रमाइसिस में नेक्स्ट डे चार्जर इनका इंस्टॉल हुआ। अब वो आता है मतलब एक डब्बा लगा देता है, उस पर ऑडी का ना स्टिकर लगा होता है, तो इट इज़ नॉट कि ऑडी उसमें प्रिंटेड होता है, एक टेम्प्रेरी स्टिकर्स जैसे लगाते हैं ना वैसे लगाया होता है। मैं जैसी गाड़ी में ना चार्जर प्लग इन करता हूँ तो गाड़ी की एम एम आई डिस्प्ले सब उड़ जाती है, मतलब वो ब्लैंक हो जाता है। तो मैं इनको फिर वीडियो कॉल करता हूँ कि यार ये डिस्प्ले कैसे उड़ गई और ये तो फर्स्ट चार्जिंग हो रही है। तो I ask them what is the authenticity of the charger, because मैंने वो स्टिकर हटाया और गूगल किया तो पता चला जी सिमिलर चार्जर तो बाकी सारी कंपनीज भी मतलब दिखा रही हैं। तो मुझे थोड़ा सा डाउट हुआ। तो then I ask them कि यार can you send me any certification कि हाँ ये वेंडर ऑथराइज्ड है या फिर ये ऑडी अप्रूव्ड है। तो कोई मेरे पास ऐसा सर्टिफिकेट नहीं है।
देन गाड़ी में ना राइट साइड पुलिंग थी, मतलब अगर आप स्टेयरिंग सीधा कर रहे हो तो the car is going toward right. तो I told them you know I am facing all these problem, M M I काम करना पड़ा। और इसके सारे के सारे कंट्रोल्स जितने भी है ना गाड़ी के, अगर आपको एयर कॉन भी कंट्रोल करना है, इवन आपको म्यूज़िक सिस्टम भी चलाना है, इवन आपको कुछ भी चलाना है, that that is controlled by the main display which is the M M I. तो उसमें दो डिस्प्ले, स्प्लिट डिस्प्ले का इसमें था, तो दोनों की दोनों डिस्प्ले काम करनी बंद कर जाती है। इवन जो ड्राइवर साइड वाली डिस्प्ले है, मतलब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, वो भी काम करना बंद कर जाता है। तो I I was like little sceptical के क्या इन्होंने ओरिजिनल चार्जर दिया है या नहीं दिया है, बिकॉज़ कहीं पे भी कुछ भी ऐसा नहीं था कि ये लगे कि चार्जर ऑडी का है, क्योंकि वो एक डब्बे में आया था जिसका नाम था Exicom. So I know about Exicom कि एक्सिकॉम क्या करती है, पहले ई रिक्शा के चार्जर बनाती थी, अब ये शायद गाड़ियों के लिए चार्जर बना रही है। चलो दैट इज़ अगेन वो ऑडी की अपनी डिस्क्रीट कॉल है कि वो अपना चार्जर किसको बनाने के लिए देती है, खुद बनाती है या खुद सप्लाई करती है, थर्ड पार्टी वेंडर से लेती है। I don't have any objection for that. और इंडिया की कंपनी है, you know, it's it's I think based in Gurgaon, अच्छी कंपनी है, you know. But I came to know about you know all these things on a very later stage, जब मैं गाड़ी की डिलीवरी ले लेता हूँ। उसके बाद uh, इनसे मेरा ना अपॉइंटमेंट फिक्स्ड अप होता है कि मैं संडे को गाड़ी ले आता हूँ and I will show you all the issues the car has. उसके ना रियर फेंडर लाइनिंग के ऊपर एक प्लास्टिक की क्लैडिंग लगी होती है, उसमें भी गैप था गाड़ी में। uh, जिस टाइम मैं डिलीवरी लेके आ रहा था तो आ, मतलब मैंने गाड़ी को इतना थॉरली चेक भी नहीं किया था, तो कुछ पेंट के भी डिफेक्ट्स थे। तो you don't expect you know एक करोड़ तीस लाख रुपए की आप गाड़ी ले रहे हो, एंड स्पेशली जब आप ऑडी ब्रांड की गाड़ी ले रहे हो तो you know आप एक्सपेक्ट नहीं करोगे गाड़ी के अंदर कोई ऐसे you know minor issues भी होंगे, इवन मेजर भी। You know गाड़ी को पहले इन्होंने I am sure P D I करी होगी, तो पी डी आई में इनको आ, सारी ये सारी चीज़ें पता चल जानी चाहिए थी ताकि वो कस्टमर तक ना आए। अगर छोटी मोटी कोई भी निगल इश्यूज़ होते हैं तो ये पहले ही पी डी आई में रिजॉल्व कर देते हैं ताकि जब आप कस्टमर को गाड़ी दे रहे हो तो ये सारे प्रॉब्लम ना आए। Then I started thoroughly checking the car, तो पता चला जो रियर व्यू मिरर है उसके पीछे मिट्टी लगी हुई है। बहुत सारे गाड़ी के ऐसे ऐसे एरियाज थे जहाँ पे डस्ट चिपकी हुई थी। तो इसका मतलब ये था कि इन्होंने थॉरली पीडीआई करी थी। और जब मैंने इनसे सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन मांगी सो दे वर रेजिस्टेंट कि हाँ हमारे पास है नहीं या हमारे को देना अलाउड नहीं है, ऐसा वैसा।
उसके बाद जी मैं संडे को गाड़ी इनके पास दे आता हूँ और पता चलता है जिस दिन इन्होंने मेरे को अपॉइंटमेंट दिया उस दिन इनकी वर्कशॉप बंद होती है। So I was like why you wasted my Sunday, it's a family day. तो कोई जवाब नहीं आया उसका, मतलब कुछ मतलब there was no revertal to it. तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं यार, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हैं, सबके साथ आती है। तो जी मैं गाड़ी दे आता हूँ, एक कलेक्टिव टेस्ट ड्राइव करते हैं, सारी चीज़ें मैं उनको एक्सप्लेन करता हूँ, गाड़ी में ये प्रॉब्लम है, सो दे एश्योर्ड मी कि ये रिजॉल्व कर देंगे। मैंने पेंट के लिए उनको ऑब्जेक्ट किया था कि भाई साहब इसके पेंट में इश्यूज़ है, आप पहले कंपनी से बात करो और मेरे को फिर उस पर फीडबैक दो। कोई फीडबैक नहीं आता, गाड़ी अगले दिन वापस आती as it is same condition में, नथिंग चेंज्ड, कुछ नहीं होता गाड़ी में। चलो हाँ, M M I start starts working के और पता चलता है कि सिमिलर प्रॉब्लम बहुत सारी ऑडी के अंदर है कि एम एम आई उड़ जाती है जैसे ही आप चार्जर में प्लग इन करते हो। तो आ, फिर दोबारा मैं इनको बताता हूँ कि गाड़ी के इश्यूज़ अभी भी रिजॉल्व नहीं हुए हैं, आप या तो you know एक बार दोबारा विजिट कर लो। I give them another chance. उसके बाद इनकी टीम आती है और वो गाड़ी मेरी वाली ठोक देती है टेस्ट ड्राइव में। और मेरे को इनका वर्कशॉप मैनेजर कहता है कि हमने ना गाड़ी हिलाई भी नहीं है। फिर मैंने अपने ऑफिस में गार्ड से पूछा, बिकॉज उस टाइम गाड़ी तो ऑफिस में ही खड़ी थी, चार्जर भी ऑफिस में लगा हुआ था। मैंने गार्ड से पूछा तो गार्ड कह रहा सर ये तो फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए ड्राइव के लिए गाड़ी लेके गए थे। तो उनके बाद एंट्री भी होती है ना, बिकॉज एग्जिट और एंट्री पे गार्ड एंट्री करता है रजिस्टर में। फिर ये गाड़ी रिपेयर करके वापस लेके आते हैं, गाड़ी के इश्यूज अभी भी रिजॉल्व नहीं होते हैं। देन आई फाइनली डिसाइडेड कि यार मैं ये गाड़ी अपने पास रखने नहीं वाला और अब मैं सारे इश्यूज़ चाहता हूँ मेरे रिजॉल्व हो, चाहे गाड़ी में कोई भी फीचर्स मिसिंग है, चाहे कुछ भी मिसिंग है, क्योंकि दैट वाज लाइक हरासमेंट। क्योंकि ना पेंट का काम, मतलब इन्होंने मेरे को फीडबैक दिया कि पेंट, एंड देन इन्होंने बोल दिया कि सर वो ना यू नो फैक्ट्री डिफेक्ट है। तो मैंने कहा then get my car changed. कह रहे आपका ना गाड़ी का ये पैनल पूरा हम पेंट करेंगे। मैंने कहा भाई नई गाड़ी कौन पेंट कराएगा। और आ, पहले भी इन्होंने जो आगे का बम्पर का ना एक लिप स्पॉइलर जो नीचे लगा होता है वो ठोका था, तो उसको भी फिर इन्होंने पेंट करके दिया। आई वाज लाइक चलो छोटी सी बात है, कोई बात नहीं, रिजॉल्व हो जाएगी। बट फिर उसके बाद बाकी सारे इश्यूज़ मेरे एड्रेस नहीं हुए, तो देन आई डिसाइडेड कि यार I will not keep this car with me और मैं गाड़ी ना इनको वापस दे आता हूँ और फिर मैं इनको एक लीगल नोटिस भेज देता हूँ। लीगल नोटिस के बाद होता क्या है कि आ, इन्होंने बिना कंसेंट के मेरे एक साढ़े छः लाख रुपए का पार्ट था गाड़ी के अंदर, वो चेंज कर दिया, जो कि मुझे बहुत बाद में पता चलता है जब मैं इनको प्रेशराइज़ करता हूँ I want to meet somebody from the Audi team only. तो कोई ऑडी से आता है, मेरे को पहले बताया सीईओ आएगा एंड then कोई और आया था ऑडी की तरफ से एंड then इनका जो जीएम थे वो आए थे मेरे पास। अब सिचुएशन ये थी कि ये मेरे पास आके मुझे ऑफ़र कर रहे हैं कि आप ना कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी हम आपको दे देते हैं, जो कि ये साढ़े चार लाख रुपए की बेचते हैं, जिसमें एक्सटेंडेड वारंटी एक काइंड ऑफ अ थिंग मिल जाती है। मैंने कहा जी गाड़ी में है क्या जो आप मुझे एक्सटेंडेड वारंटी दे रहे हो, एक मोटर और एक बैटरी, टेक्निकली तो यही है। तो और कह रहे हैं आपको कोई सर्विस पे नहीं देने, मतलब you don't have to pay for services देना। मैंने कहा ऑडी में ई ट्रॉन में सर्विसेज होंगी किस चीज़ की भाई, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसका जो कूलेंट है वही चेंज कर दोगे, जो बैटरी का कूलेंट होता है, इसके अलावा तो कुछ है ही नहीं इस गाड़ी में। Then they started convincing me for this. मैंने कहा जी I will not get my car replaced, that is the only option you have. और उसके बाद फिर मैं uh, अपने लॉयर से कंसल्ट करता हूँ और मैं फिर चंडीगढ़ हाई कोर्ट के अंदर केस डाल देता हूँ। इसके बाद की जो भी कॉरस्पॉन्डेंस है ना, उसके लिए मैं आपको एक नेक्स्ट व्लॉग के अंदर सारी इन्फॉर्मेशन देता हूँ। यार ये ना व्लॉग बहुत लंबा बन रहा था तो इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं। और आई होप आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो। अगर व्लॉग अच्छा लगा तो give it a thumbs up, channel पर नए हैं तो do subscribe to my channel. Next vlog में मैं आपके साथ क्या क्या लीगल प्रोसीडिंग हमने ऑडी और ऑडी गुरुग्राम के अगेंस्ट करी और इसका केस का स्टेटस क्या चल रहा है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। Yes, one thing I really want to ask you, अगर आप एक करोड़ तीस लाख रुपए खर्चते हैं और आपके साथ ऐसे इश्यूज आते तो आप क्या करते? मैं तो आई स्टिल फील फ्रस्ट्रेटेड और अभी तक कोई वैसे कंक्रीट सॉल्यूशन नहीं हुआ है। The case is still pending, but I am sure we will win this case because इन्होंने बिना कंसेंट के मेरी गाड़ी के पार्ट्स चेंज किए हैं एंड then इन्होंने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमारे से छुपा के रखी है।